हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे रंध्र गति की क्रियाविधि। रंध्र गति की क्रियाविधि से मतलब है कि रंध्र जो हैं वो किस प्रकार से खुलते हैं और किस प्रकार से बंद होते हैं, यानी उनमें शलद और स्फीति अवस्था किस प्रकार से होती है और किस प्रकार से वो खुलते हैं और किस प्रकार वो बंद होते हैं। इससे पहले हम लोग पढ़ चुके हैं कि रंध्र की संरचना कैस, किस प्रकार की होती है। उसमें जो है द्वार कोशिकाएँ होती हैं, द्वार कोशिका के चारों ओर सहायक कोशिका होती है और किस प्रकार से जो है उनके शलद या फिर जो है स्फीति अवस्था के कारण जो है उसका खुलना और बंद होना होता है। लेकिन क्या कारण है जो उसको प्रभावित करते हैं, जिसके कारण रंध्र खुलते हैं बंद होते हैं, वो आज हम विस्तार से पढ़ेंगे। तो इसके खुलने और बंद होने की क्रियाविधि को स्पष्ट करने के लिए कई सारी परिकल्पनाएँ प्रस्तुत की गई है, जिसमें से हम तीन जो है मुख्य उनके बारे में अध्ययन करेंगे। तो पहला है मार्ट शर्करा परिकल्पना, दूसरा है स्टीवर्ड की परिकल्पना और तीसरा है सक्रिय पोटेशियम आयन स्थानांतरण सिद्धांत। तो हम एक एक करके सभी को विस्तार से पढ़ेंगे। तो हम स्टार्ट करते हैं पहला जो है मांड शर्करा परिकल्पना। मांड यानी स्टार्च है ना। मांड शर्करा परिकल्पना को हम इंग्लिश में बोल सकते हैं स्टार्च शुगर हाइपोथेसिस, यानी मांड शर्करा परिकल्पना जो हम पढ़ रहे हैं, यानी जो है स्टार्च का शुगर में परिवर्तन होना होना उसके बारे में हम पढ़ेंगे। तो देखिए, इस परिकल्पना का परिपादन जेडी सायरे ने 1923 में किया था। तो ये जो परिकल्पना है वैज्ञानिक जेडी सायरे ने प्रतिपादित की थी और उन्होंने कहा था कि इसके अनुसार दिन में रक्षक कोशिकाएँ जो हैं उनमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कम हो जाती है और पीएच का मान बढ़ जाता है। तो आपको सबको को पता है कि दिन के समय आ, हमें वैसे भी पता है कि दिन के समय क्या होते हैं, रंध्र खुले रहते हैं और रात्रि के समय मुख्यतः ये क्या होते हैं, बंद हो जाते हैं। और दिन में है पौधों के अंदर एक मुख्य क्रिया होती है जिसे हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। प्रकाश संश्लेषण के लिए आपको पता है कि जल की, कार्बन डाइऑक्साइड की, सनलाइट की और किसकी आवश्यकता है, क्लोरोफिल की। जैसे कि आपको पता ही है रक्षक कोशिकाओं के अंदर क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट होता है। वहाँ पर जो है क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल उपलब्ध होती है और आपको पता है रक्षक कोशिका में अब जब कार्बन डाइऑक्साइड है उसकी जो है सारी उपयोगिता किसमें जा रही है, अपना भोजन बनाने, पौध पा, पादप जो है वो भोजन की बनाने यानी प्रकाश संश्लेषण क्रिया में जो है वो किसका यूज़ कर रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड का, कार्बन डाइऑक्साइड का उपभोग कर रहा है। उसकी वजह से क्या हो जाता है, रक्षक कोशिका में जो है कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हो जाती है और इस कमी के कारण धीरे धीरे क्या होता है, वहाँ पर जो है पीएच बढ़ जाता है। तो ये भी मैं आपको क्लियर कर दूँ, आपकी बुक में तो नहीं लिखा है, लेकिन वहाँ पर क्या होता है, कार्बनिक अम्ल का निर्माण होने लगता है और अम्लता के कारण जो है, जो द्वार कोशिकाएँ हैं, जिनको रक्षक कोशिका भी कहा जाता है, उनमें पीएच मान बढ़ने लगता है। पीएच मान बढ़ने के वजह से वहाँ पे जो है फॉस्फोलाइज एंजाइम है, वो सक्रिय हो जाती है। और उस सक्रियता के कारण जो है वहाँ पे किसका निर्माण होता है? स्टार्च का। वहाँ पे स्टार्च का निर्माण होता है, जिसे हम मांड कहते हैं। ये जो स्टार्च है, सॉरी, स्टार्च का निर्माण नहीं, ये जो स्टार्च है वो परिवर्तित हो जाता है शर्करा में, जिसको ग्लूकोज वन फॉस्फेट कहा जाता है। तो इसके परिणाम स्वरूप जो है स्टार्च जो है ग्लूकोज वन फॉस्फेट में परिवर्तित हो जाता है, जिसके कारण, क्योंकि ये जो है कि घुलनशील होता है तो उसके द्वारा क्या होता है, द्वार कोशिका का विसरण दाब न्यूनता बढ़ जाती है, जिसको हम डीपीडी कहते हैं। तो डीपीडी बढ़ जाती है और डीपीडी बढ़ने के कारण जो द्वार कोशिका है उसमें वो जो है स्फीति अवस्था में पहुँच जाती है। और स्फीति अवस्था के पहुँचने पर आपको पता है जब स्फीति में हो जाती है, यानी उस दशा में पहुँच जाती है, यानी फूल जाती है, तो फूलने के कारण क्या होते हैं, रंध्र खुल जाते हैं। देखिए फिर से समझिए, बहुत ही शॉर्ट में और बहुत शॉर्ट ट्रिक से समझा रही हूँ, तो उसको ध्यान रखिएगा और ध्यान से समझने की कोशिश कीजिए कि मांड शर्करा परिकल्पना जेडी सेरा ने दी थी और उनके अनुसार जो है प्रकाश यानी दिन के समय में क्या होते हैं, रक्षक कोशिकाओं में कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हो जाती है। कार्बन डाइऑक्साइड की कमी होने से वहाँ पर जो है रक्षक कोशिकाओं में क्या है, पीएच का मान बढ़ जाता है। उसकी मान बढ़ने की वजह से जो है फॉस्फोरस एंजाइम जो है वो सक्रिय हो जाती है और उसकी सक्रियता के कारण जो है स्टार्च जो है वो शर्करा में चेंज हो जाता है। यहाँ देखिए शर्करा में, और शर्करा में परिवर्तित होकर वो क्या बन जाता है, glucose one phosphate. Glucose one phosphate बनते ही जो द्वार कोशिका है उसमें डीपीडी बढ़ जाता है। डीपीडी यानी विसरण दाब न्यूनता बढ़ जाती है और जिसके बढ़ने के कारण जो कोशिकाएँ हैं वो स्फीत अवस्था में पहुँच जाती है, यानी फूल जाती है। क्योंकि जैसे ये ग्लूकोज वन फॉस्फेट बढ़ा तो क्या है, घुलनशील हुआ और जो सहायक कोशिकाएँ हैं उनमें से जो है जल इनमें प्रवेश कर जाएगा। जब इनमें जल प्रवेश कर जाएगा तो ये किस अवस्था में पहुँच जाएँगी, स्फीति कोशिका में, और रंध्र क्या होते हैं, खुल जाते हैं। इसका जस्ट उल्टा क्या होगा, रात्रि में होगा। रात्रि में क्या है कि अब प्रकाश संश्लेषण नहीं होगा वहाँ पर, तो द्वार कोशिका में क्या होगी, कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि हो जाती है।
उनकी वृद्धि होने के कारण बात वही है कि पीएच क्या होगा, घट जाएगा। और घटने के कारण जो है, ये जो बना था ग्लूकोज वन फॉस्फेट वापस क्या बन जाता है, स्टार्च बन जाता है। और जिसके कारण जो है द्वार कोशिका जो है वो कैसी हो जाती है, शलद यानी पिचक जाती हैं, है ना। अगर हम साधारण शब्दों में कहें तो पिचक जाती है और यानी उनमें से जल जो है बाहर निकल जाता है, तो रंध्र क्या होते हैं उस अवस्था में बंद हो जाते हैं। पुनः बता दी हूँ, पुनः ध्यान से सुनिए कि रात्रि के समय क्या होगा, द्वार कोशिका में कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि हो जाती है, जिसके कारण वहाँ पे पीएच क्या होता है, घट जाता है। और जो बना था ग्लूकोज वन फॉस्फेट वो पुनः क्या बन जाता है, स्टार्च में परिवर्तित हो जाता है, जिसके कारण द्वार कोशिकाएँ जो है सरल अवस्था में पहुँच जाती हैं यानी पिचक जाती हैं, जिसके कारण रंध्र क्या होते हैं, बंद हो जाते हैं। तो बहुत ही सिंपल है, थोड़ा ध्यान से समझिए, क्योंकि जो सेकंड जो परिकल्पना है वो इसी पे आधारित है। तो पहली परिकल्पना जो थी वो थी माल्ट शर्करा परिकल्पना है। तो इसमें क्या है कि रक्त कोशिका में जो है कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से पीएच का मान बढ़ जाता है और फॉस्फोराइज एंजाइम सक्रिय होकर जो स्टार्च है उसको चेंज कर देती है ग्लूकोज सॉरी शर्करा में यानी शुगर में। तो वो शुगर है ग्लूकोज वन फॉस्फेट और इसकी वजह से जो है द्वार कोशिका में डीपीडी बढ़ जाता है। डीपीडी बढ़ने से उनमें स्फीति जो है दशा बन जाती है, जिसके कारण रंध्र खुल जाते हैं। रात्रि में जैसे उसका उल्टा होता है कि जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड की वृद्धि हुई, पीएच का मान बढ़ जाता है द्वार कोशिका में, और जो बना था ग्लूकोज वन फॉस्फेट वो पुनः क्या बन जाता है, स्टार्च बन जाता है, जिससे द्वार कोशिका सलद हो जाती है और रंध्र बंद हो जाते हैं। अब हम दूसरी परिकल्पना पढ़ेंगे जिसे कहा जाता है स्टीवर्ड की परिकल्पना। अब ये जो परिकल्पना के अनुसार जो है, अगर हम इसको बहुत शॉर्ट में अगर बात करें तो जो स्टीवर्ड ने है ये वाले जो सायरे की जो परिकल्पना थी, जेडी सायरे की मांड और सक्रिय परिकल्पना, उसी को आगे बढ़ाया। उन्होंने अपना जो रिसर्च वर्क है, अपने जो किया, शोध किया, और उसी में उन्होंने जो सायरे की जो परिकल्पना थी, माड़ शर्करा परिकल्पना, उसी को आगे बढ़ाया है। उन्होंने की उनकी इस परिकल्पना के अनुसार उच्च पीएच में स्टार्च का जो स्टार्च जो है ग्लूकोज वन फॉस्फेट के आगे की ओर विश्लेषण होता है, जिससे ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट तथा अंत में ग्लूकोज बनता है। और ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट व ग्लूकोज जल में ग्लूकोज वन फॉस्फेट से अधिक घुलनशील है, अतः इनके द्वार कोशिका की कोशिका रस की सांद्रता काफ़ी बढ़ जाती है, जो रंध्रों के खुलने के लिए पर्याप्त होती है।
तो यहाँ देखिए तो इसमें इन्होंने कहा कि यहाँ ग्लूकोज वन फॉस्फेट है, उसके आगे भी क्या बनता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। और ये जो ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट है, ये और भी घुलनशील है, जिसके कारण जो है कोशिकाओं में क्या होती है, कोशिका रस की सांद्रता बढ़ जाती है और उसके कारण जो रंध्र है वो खुल जाते हैं। इसको इससे यहाँ से समझते हैं हम फिर से। हमने यहाँ कहा, यहाँ पे क्या हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड की कमी हुई, पीएच का मान बढ़ा और फिर वहाँ पे स्टार्च किसमें परिवर्तित हो गया, ग्लूकोज वन फॉस्फेट ने, फॉस्फेट में। लेकिन स्टीवर्ट ने कहा कि ये ग्लूकोज वन फॉस्फेट के आगे भी एक और, क्योंकि वन फॉस्फेट इतना जो है घुलनशील नहीं होता है द्वार कोशिकाओं में, तो उससे आगे भी क्या बनता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट। यहाँ देखिए मैंने समझाने की कोशिश की है, आप देखिए ध्यान से देखिए, स्टार्च जो है वो क्या है, किसमें परिवर्तित हुआ, ग्लूकोज वन फॉस्फेट में। तो स्टीवर्ट ने कहा कि ग्लूकोज वन फॉस्फेट के बाद वो किसमें और परिवर्तित होता है, ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में, और ये भी परिवर्तित होता है ग्लूकोज में। ठीक है, ग्लूकोज वन फॉस्फेट भी चेंज होता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट में, और वो परिवर्तित होता है ग्लूकोज में। और ये जो होता है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट जो है वो ज़्यादा घुलनशील है ग्लूकोज वन फॉस्फेट की। जो ग्लूकोज सिक्स है ना, सिक्स ध्यान रखिएगा, सिक्स फॉस्फेट जो है वो अधिक घुलनशील है इसके तुलना में ग्लूकोज वन फॉस्फेट के। और इसकी वजह से क्या होगा, जब ये घुलनशील है, अगर अधिक मात्रा हुई जो द्वार कोशिका उसमें उनकी मात्रा बढ़ी, तो ऑब्वियस है कि जब उसमें रस की जो सांद्रता बढ़ी, कोशिका में कोशिका रस की सांद्रता बढ़ जाएगी, और जब उनकी बढ़ा, ये उसकी कोशिका में निर्माण हुआ, स्ट्रेस से ग्लूकोज बना, और जब कोशिका में जब ये बढ़ा तो है कि जो कोशिका है वो किस अवस्था में पहुंच जाएगी, वो जो है स्फीति दशा में, यानी फूल जाएंगी। और हमें पता है जब वो फूलती हैं तो क्या होते हैं, रंध्र खुल जाते हैं। अब रात्रि में जैसे इसका उल्टा होगा, देखिए रात्रि में क्या होगा, रंध्र का बंद होना पीएच पर निर्भर करता है तथा ऊर्जा की आवश्यकता होती है। तो जस्ट हमें पता है कि रात्रि के समय क्या होगा, कार्बन डाइऑक्साइड की जो है अधिकता हो जाएगी, जिसके कारण क्या होंगी, रंध्र में जो है पीएच का सॉरी रंध्र बोल रही हूँ, द्वार कोशिका में पीएच घट जाएगा, जिसके कारण जो है ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट किसमें वापस बदल जाएगा, ग्लूकोज वन फॉस्फेट में। हमने अभी कहा नहीं यहाँ पर कि ग्लूकोज सिक्स फॉस्फेट और फिर उससे क्या बना, ग्लूकोज। तो यहाँ से जो ग्लूकोज बना उससे वापस क्या बन जाएगा, ग्लूकोज वन फॉस्फेट, और ग्लूकोज वन फॉस्फेट वापस किसमें परिवर्तित हो जाएगा, स्टार्च में। जब ये स्टार्च में परिवर्तित हो जाता है तो हमें पता है जब स्टार्च में परिवर्तित हो गया तो द्वार कोशिका कैसी हो जाएगी? शलद हो जाएँगी, पिचक जाएँगी और रंध्र क्या होंगे? बंद हो जाएँगे। तो ये थी स्टीवर्ड की परिकल्पना। अब हम तीसरी परिकल्पना का अध्ययन करते हैं, जिस सिद्धांत को कहा जाता है सक्रिय पोटेशियम आयन स्थानांतरण सिद्धांत। और इस सिद्धांत का प्रतिपादन जो है वैज्ञानिक इमामुरा और फ्यूजोना ने 1960 में किया था। अब पहले इन्होंने किया था, फिर बाद में जाके लेविट ने जो है इसको रूपांतरित किया उन्नीस सौ चौहत्तर में, सेवेंटी फोर में, जो वर्तमान में सर्वमान्य सिद्धांत है। तो पहले जो है इस पे कार्य किया था इमामुरा और फ्यूजोना ने, बाद में इसको जाके आगे बढ़ाया और इस पे और कार्य किया लेविट ने और उसका जो है वर्तमान रूप दिया जो आज सर्वमान्य है। अब देखिए उन्होंने क्या कहा। इस सिद्धांत के अनुसार उन्होंने कहा कि प्रकाश की उपस्थिति में यानी दिन के समय द्वार कोशिका में मैलिक अम्ल का निर्माण होता है, जो कि मैलेट आयन और हाइड्रोजन आयन में वियोजित हो जाते हैं और समीपवर्त सॉरी समीपवर्ती कोशिकाओं से पोटेशियम आयन द्वार कोशिकाओं में प्रवेश करते हैं, जिससे पोटेशियम मैलेट का निर्माण होता है और जिससे द्वार कोशिका की प्रसरण सांद्रता बढ़ जाती है। अतः जल का प्रवेश द्वार कोशिका में होता है, जिससे वे स्फीत हो जाते हैं और रंध्र खुल जाते हैं। अब देखिए इसको थोड़ा हम डायग्राम से समझते हैं तो शायद आपको आसानी से समझ आएगा। तो ये मैंने एक डायग्राम बनाया है, यहाँ पर मैंने एक ही द्वार कोशिका बनाई है। ये जो देख रहे हैं गार्ड सेल हम इंग्लिश में बोलते हैं, हिंदी में हम द्वार कोशिका और रक्षक कोशिका से कहते हैं। और इसके बाहर आप ये देख रहे हैं, ये है इसकी सहायक कोशिकाएं। तो मैंने सिर्फ एक जो है एक डायग्राम बनाया है आपको शो करने के लिए, एक द्वार कोशिका बनाई है तो आपको क्यों समझ में आए। तो अब तक हमें पता है कि जब दिन होता है यानी दिन के समय जब प्रकाश है, तो प्रकाश जब पड़ रहा है, दिन हो रहा है, तो यहाँ पर जो है द्वार कोशिका के अंदर प्रकाश संश्लेषण होगा। और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में हमें पता है किस किस की आवश्यकता होगी, जल की, सूर्य के प्रकाश की। और यहाँ जो है, यहाँ जो गार्ड सेल्स हैं, ये जो द्वार कोशिका है, इनमें क्लोरोप्लास्ट होता है, उनमें उपस्थित क्लोरोफिल की, इन तीनों चीज़ों की आवश्यकता होगी। तो जब प्रकाश की आवश्यकता, जब यहाँ पे जो है कार्बन डाइऑक्साइड जो है जितना भी बन रहा है वो सारा किसमें आ जाएगा, प्रकाश संश्लेषण में का, काम आ जाता है। और वहाँ क्या बनता है, कार्बनिक अम्ल हमें पता है। तो यहाँ पर हमने कहा कि जो दिन के समय यहाँ पर क्या बन रहा है, रक्षक कोशिकाओं में मैलिक अम्ल बन रहा है। ठीक है, ये देखिए मैलिक अम्ल, अम्ल का निर्माण हो रहा है कहाँ, द्वार कोशिकाओं में। फिर ये जो मैलिक अम्ल है इसमें क्या है, अम्लता ज़्यादा होती है, यानी बहुत ज़्यादा एसिडिक होता है, अम्लीय ज़्यादा होता है तो ये जो है वो किसमें टूट जाता है, एक उसके छोटे रूप में जिसको कहा जाता है मैलेट प्लस एच आयन में वियोजित हो जाते हैं, यानी टूट जाते हैं। ये मैलिक अम्ल है जो ज़्यादा एसिडिक होने के कारण, यानी ज़्यादा अम्लीय होने के कारण ये मैलिक एसिड जो है वो मैलेट प्लस एच आयन में वियोजित हो जाता है, यानी टूट जाता है। अब टूटने की बात ये है, ये यहाँ पर बचा मैलेट और एच आयन। एच आयन बनने के बाद यहाँ पर और अम्लता बन रही है और हमें पता है कि यहाँ पे जो है, यहाँ पर जो है देख रहे हैं हम लोग जो जो एच आयन है वो अधिक हो जाए, हो जाते हैं। तो ये जो द्वार कोशिका है, आप देख रहे हैं, तो ये जो द्वार कोशिका से जितने भी हैं एच आयन वो बाहर निकल जाते हैं। ये जो एच आयन है वो यहाँ से द्वार कोशिका से बाहर आ जाते हैं किसमें, सहायक कोशिका में। और यहाँ से जो सहायक कोशिका है उसमें से जो पोटेशियम आयन होते हैं उनका संवहन होता है द्वार कोशिका में, ताकि ये इनके जो है इन दोनों का अनुपात बराबर रह सके। और दोनों में जो है हम कह रहे हैं कि यहाँ एच आयन और यहाँ पोटेशियम आयन है, उनकी जो है जो सांद्रता है वो जो है आयनों की जो सांद्रता है हम कह सकते हैं चार्ज जो है पॉजिटिव चार्ज वो बराबर है। तो जितने अगर बिल्कुल सिंपल शब्दों में हम बात करें तो यहाँ से जब मैलेट के साथ क्या बना एच आयन, तो ये जो एच आयन जितने भी बन रहे हैं मैंने आपको ब्लू एरो से शो करने की कोशिश की है, ये द्वार कोशिका से किसमें आ जाते हैं, बाहर सहायक कोशिका में। और सहायक कोशिका में जितने भी पोटेशियम बन रहे थे यहाँ पर ये जो है, या मैं आपको शो करती हूँ, ये जितने भी पोटेशियम आयन थे, ये पोटेशियम आयन ये कहाँ आ जाते हैं, द्वार कोशिका में। इसलिए मैंने यहाँ नहीं लिखा था पहले, ताकि आपको पता लग जाए कि ये कहाँ आ जाएँगे, यहाँ द्वार कोशिका में। और द्वार कोशिका से जितने भी ये हाइड्रोजन वाले सॉरी एच आयन हैं ये यहाँ आ जाएँगे और पोटेशियम आयन कहाँ चले जाएँगे, द्वार कोशिका के अंदर। जब ये होप्स आपको समझ आ रहा होगा मैं क्या समझाने की कोशिश कर रही हूँ। देखिए ये जो मैलेट आयन के साथ बहुत सारे एच आयन बने, तो ये एच आयन कहाँ आ जाएँगे, बाहर की तरफ सहायक कोशिका में। ये मैंने ब्लू लाइन से शो किया है, ये क्या आ जाते हैं, यहाँ से यहाँ आ जाएँगे, इस कोशिका में आ जाएँगे। और उसकी उस वजह से ये जो एच आयन थे, पोटेशियम आयन जो कहाँ थे सहायक कोशिका में, वो कहाँ आ जाएँगे, द्वार कोशिका के अंदर। ये अंदर आ जाएँगे, ये बाहर आ जाएँगे, ठीक है। अब जब पोटेशियम जब अंदर आया तो ये मैलेट के साथ क्या करेगा, रिएक्शन करेगा।
ठीक है, पोटेशियम आयन ने मैलेट के साथ क्या करा, रिएक्शन किया, तो यहाँ पर क्या बन गया, पोटेशियम मैलेट। जो पोटेशियम है उसके साथ आया तो यहाँ बनाया पोटेशियम मैलेट। अब देखिए पोटेशियम के साथ यहाँ पे जो है क्लोरीन के आयन भी आते हैं, लेकिन हम इतना डिटेल में नहीं जाएँगे। आप वेरी शॉर्ट जो है मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ, आप उतना भी लिखेंगे तो भी आप एग्जाम में स्कोर करेंगे। तो ध्यान से सुनिए, मैं बहुत शॉर्ट में आपको समझा रही हूँ कि यहाँ पे मैलिक अम्ल बना। मैलिक अम्ल जो है वो जो है अधिक अम्लता यहाँ पर हो जाती है द्वार कोशिका में, तो वो टूटा मैलेट और एच आयन में। अब यहाँ पर एच आयन की अधिकता होने के कारण और के कारण ये जो एच आयन है ये बाहर की ओर गमन करते हैं, यानी कहाँ पे, सहायक कोशिका में सारे, ठीक है। और यहाँ पे जो सहायक कोशिका में क्या थे, पोटेशियम आयन, वो द्वार कोशिका की तरफ गमन करते हैं, ताकि जो है आयन जो है उनका चार्ज जो है वो बराबर बना रहे। जब ये पोटेशियम आयन अंदर द्वार कोशिका में आते हैं तो यहाँ उपस्थित मैलेट के साथ रिएक्शन करते हैं और क्या बनाते हैं, पोटेशियम मैलेट, ठीक है। जब पोटेशियम मैलेट बनता है, ये पोटेशियम मैलेट, मैलेट जब यहाँ पे बनता है तो वो द्वार कोशिका में अधिक घुलनशील होता है, जिसके कारण जो है द्वार कोशिका में क्या होता है, परासरणीय सांद्रता बढ़ जाती है, ऑस्मोटिक प्रेशर बढ़ जाता है, यानी परासरण सांद्रता बढ़ जाती है। और जब इसकी परासरण सांद्रता बढ़ जाती है तो क्या होगा, यहाँ से जितना भी जल होगा वो सारा किसमें आ जाएगा, द्वार कोशिका में आ जाएगा। और द्वार कोशिका में जब जल आ जाता है तो हमें पता है वो कैसी हो जाएगी, फूल जाएगी, यानी वो कौन सी स्फीति, कौन सी अवस्था में पहुँच जाएगी, स्फीति अवस्था में पहुँच जाएगी। और स्फीति अवस्था के कारण हमें पता है क्या होते हैं, रंध्र खुल जाते हैं। तो यहाँ पे जो है रंध्र वो क्या होगा, खुल जाएगा, ठीक है। बहुत ही आसान है, ध्यान से समझिएगा। जो ये है पोटेशियम आयन जो सिद्धांत है, जिसे हम लोग सक्रिय पोटेशियम आयन सांद्रता कहते हैं, और सक्रिय इसलिए कहते हैं क्योंकि जब यहाँ से ये एच आयन जाता है और पोटेशियम आयन जाता है तो यहाँ पे ऊर्जा की आवश्यकता होती है, यानी एटीपी खर्च होता है। मैंने कहा नहीं, ये सारा डिटेल मैंने आपको बहुत शॉर्ट में बताया, अगर समझाएँगे तो बहुत बड़ा रिएक्शन है। तो अभी आप इतना ही ध्यान रखिए कि यहाँ जो मैलिक अम्ल है वो छोटे मैलेट और एच आयन में टूटेगा, जिसके कारण क्या है ये एच आयन बाहर की ओर गमन करेंगे और पोटेशियम जो है सहायक कोशिका से अंदर की ओर गमन करेंगे। यहाँ पे जो है आयन जो है वो दोनों बराबर होगा। अब यहाँ पे वैसे क्लोरीन भी जाता है और यहाँ पे एटीपी जो है वो खर्च होता है। जब यहाँ पे ऊर्जा चाहिए होती है क्योंकि पोटेशियम को अंदर आना है, चार बराबर होना है, क्लोरीन भी यहाँ पर आएगा, इसलिए इसको कहा जाता है सक्रिय, सक्रिय पोटेशियम आयन स्थानांतरण।
ठीक है, जिसके कारण यहाँ पे क्या होगा, द्वार कोशिका में है परासरण सांद्रता बढ़ जाती है और जल का प्रवेश होता है, और जल के प्रवेश से हमें पता है क्या होता है, रंध्र खुल जाते हैं। अब रात्रि में भी इसका थोड़ा उल्टा होता है। रात्रि में हमें पता है कि प्रकाश संश्लेषण क्या होता है, बंद हो जाता है, यानी नहीं होता है। उसके कारण जो है उपरंध्रीय गुहा में जो है कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में वृद्धि हो जाती है। और कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में वृद्धि होती है तो हमें पता है वहाँ पे जो है क्या होता है, एब्सिसिक अम्ल का निर्माण होने लगता है। जब कार्बन डाइऑक्साइड की अधिकता होने लगती है, देखिए मैं आपको यहाँ समझाती हूँ। यहाँ देखिए, अभी हमने बात की थी कि यहाँ पे क्या होगा, प्रकाश संश्लेषण हो रहा था और प्रकाश संश्लेषण के बाद ये जो है मैलिक अम्ल का निर्माण हो रहा था। अब यहाँ पे मैलिक अम्ल की जगह किसका निर्माण होने लगा है, यहाँ पे जो एक हार्मोन जो है कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति के कारण यहाँ पे एक हार्मोन बनने लगा है जिसका नाम है एब्सिसिक अम्ल। ये अम्ल के बढ़ने की वजह से में क्या होता है कि यहाँ पर जो है द्वार कोशिका होती हैं उनमें जो है पोटेशियम आयन का जो बहिर्गमन है, ये भी एक है कि यहाँ पर जो है जब हम मैंने आपको बताया था ना पोटेशियम आयन अंदर की तरफ जाता है, क्लोरीन भी अंदर प्रवेश करता है और एटीपी का खर्च होता है, तो यहाँ पर एक और हार्मोन कार्य करता है जिसका नाम है साइटोकाइनिन। तो हम उतना विस्तार में नहीं जाएंगे, आप बहुत शॉर्ट में समझिए कि क्या होता है। प्रकाश संश्लेषण जब बंद हो जाता है तो वहाँ पे क्या है, उपरंध्रीय गुहा में जो कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में वृद्धि हो जाती है। और वैसे प्रकाश संश्लेषण में जो है कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता थी, अब वो यूज़ नहीं हो रहा है तो क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ता जाता है। जैसे ही कार्बन डाइऑक्साइड बढ़ा तो वहाँ एब्सिसिक अम्ल जो है वो सक्रिय हो गया, जिसके कारण जो है द्वार कोशिका में क्या हुआ, पोटेशियम आयन का बहिर्गमन हो गया। तो हमें पता है ना ये जो पोटेशियम आयन अंदर गए थे वो क्या हो गया, वापस बाहर आने लगते हैं और उसकी वजह से जो है द्वार कोशिका की जो परासरण सांद्रता है उनमें कमी आ जाती है। उनकी कमी होने के कारण क्या है, बहिःपरासरण होगा, यानी जितना भी जो पानी जो बाहर की जो कोशिकाओं से आया था वो बाहर की तरफ जाने लगेगा और जब बाहर जाएगा तो द्वार कोशिका सलद अवस्था में पहुंच जाती है और जब सलद अवस्था में पहुंच जाते हैं तो हमें पता है क्या होते हैं, रंध्र बंद हो जाते हैं। तो ये था जो ये हमने पढ़ा, ये थी जो जो हमारी जो थर्ड वाली है जिसे हमने कहा सक्रिय पोटेशियम आयन स्थानांतरण सिद्धांत। तो ये था सक्रिय पोटेशियम आयन स्थानांतरण सिद्धांत, जहाँ पे जो है पोटेशियम का जो है स्थानांतरण होता है द्वार कोशिका और सहायक कोशिकाओं के बीच में। अब है आता है बिंदु स्राव।
तो बिंदु स्राव क्या है? तो मूल दाब के प्रभाव से कुछ पादपों की पत्तियों के किनारे तथा शीर्ष से जल की बूंदें स्रावित होती हैं। इस क्रिया को बिंदु स्राव कहते हैं। तो अभी हमने वाष्पोत्सर्जन पढ़ा। वाष्पोत्सर्जन में क्या है? रंध्रों द्वारा जल जो है वाष्प के रूप में बाहर जो है निकलता है। मतलब वाष्प के रूप में निकलने को हम लोग वाष्पोत्सर्जन कहते हैं। लेकिन जब जल जो है बूंदों के रूप में जब पत्तियों की शिराओं से निकलता है तो और बूंदों की उसमें रहता है तो उसे कहा जाता है बिंदु शराब। और इसका अध्ययन जो है सर्वप्रथम बर्गस, बर्गस्टीन ने 1800 जो है 1887 में किया था। अठारह में जो है अठारह सौ छियासी में इसमें किया था यानी 1887 में किया था। और उन्होंने इसका अध्ययन किया था आलू, अरबी बायरफिल्म और कुछ घासों आदि पौधों पे। और ये जो आपको है, ये बिंदु शराब, वो है आपको सुबह सुबह देखने को मिल सकता है कि आप सुबह सुबह अगर देखेंगे तो वो आपको मिल जाएगा। मैं आपको डायग्राम दिखाती हूँ ये कैसा दिखता है। तो यहाँ देख पा रहे होंगे आप, ये आप देख पा रहे होंगे कि पत्तियों के किनारे पे बूंदों के रूप में जो जल है, इसे बिंदु शराब कहा जाता है। और ये क्रिया आप बिल्कुल सुबह सुबह ही देख सकते हैं। सुबह के बाद आप, सुबह जो है बहुत सुबह सुबह आपको ये देखने को मिल जाएँगी कि पत्तियों के जो किनारे हैं, जैसे आया आलू, अरबी और बायोफिल्म या कुछ घासों पे ये आपको देखने को मिल जाता है। अब देखिए जो है कि हमने देखा वाष्पोत्सर्जन की क्रिया जो है वो किससे हो रही थी? रंध्रों से। ऐसे ही ये जो है बिंदु श्राव की क्रिया जो है, यानी ये भी एक जल रंध्रों द्वारा ऐसा होता है। तो ये जल रंध्र कुछ इस प्रकार से होते हैं। अगर उनका हम आंतरिक देखें चित्र तो वो कुछ इस प्रकार से होता है। मैं आपको एक दूसरे बुक से दिखाती ये कुछ इस प्रकार से रहता है। तो इसमें जो जल की ये श्रति पत्तियों की शिराओं के अंध पर स्थित छोटे छोटे छिद्रों से होते हैं, जिनको जल रंध्र कहते हैं। ये रहा जो शिराएँ हैं, उनमें छोटे छोटे छिद्र होते हैं, उनको जल रंध्र कहा जाता है। ये जो हिस्सा है, इसको जल रंध्र कहा जाता है। और ये एक जल रंध्र का ही चित्र है।
और प्रत्येक जलरंध्र के शीर्ष पर एक छिद्र पाया जाता है, जिसे जल छिद्र कहते हैं, और इस छिद्र के चारों स्थित कोशिकाओं में गति नहीं होती, ये हमेशा सदैव खुले रहते हैं। जैसे हमने देखा अभी रंध्र खुलता है, बंद होता है, लेकिन ये जो जल रंध्र और जल छिद्र होता है, ये जो जल छिद्र है, इनमें ऐसी क्रियाएँ नहीं होती, ये हमेशा खुले ही रहते हैं। और इन जल रंध्रों के अंदर की ओर जो है मृदु कोशिकाओं का समा, समूह होता है, जिन्हें एपिथेम ऊतक कहते हैं। ये देख रहे हैं आप, ये जो है, जो ये आप देख पा रहे होंगे, ये जो है मृदुतक कोशिकाओं का समूह है ये वाला। और ये जो है इनको एपिथेम, एपिथेम ऊतक कहा जाता है। एपिथेम अंदर की ओर पत्तिकाओं की शिराओं से जो है जाइलम वाहिका, ये दिख रहा है आपको, उनसे जुड़ी हुई रहती हैं। और जड़ द्वारा जल का अवशोषण अधिक परंतु वाष्पोत्सर्जन की दर कम होने पर जाइलम वाहिकाओं में मूलदाब उत्पन्न होता है, जिससे जल जाइलम वाहिकाओं से निकलकर एपिथेलियम कोशिकाओं की में स्थानांतरित हो जाती है। और इन कोशिका के सांद्रित होने पर जल छिद्रों से बूंदों के रूप में बाहर आता है। तो हम कह सकते हैं कि मूल दाब के परिणाम स्वरूप जो है बिंदु स्राव की क्रिया होती है। तो ये देख रहे हैं आप, जल जो है आपको पता है मूल दाब और जो है वाष्पोत्सर्जन की क्रिया के कारण जो है जल क्या होता है, ऊपर गमन करता है जाइलम में, और जाइलम के द्वारा यहाँ आ रहा है। तो कई बार जो है ये जाइलम, ये दिख रहा है, ये उसी की कोशिकाएं ट्रैकेड, तो जब यहाँ आता है तो यहाँ से इन जो है एपिथेम में प्रवेश कर जाता है। और एपिथेम से ये कहा है जल छिद्र, यहाँ कोई क्रिया तो है नहीं खुलने और बंद होने की, तो उनके द्वारा ये कई बार बूंदों के रूप में बाहर आ जाता है। लेकिन ये क्योंकि दिन के समय क्या वाष्पोत्सर्जन होता है, धूप ज़्यादा होती है तो बूंदें सूख जाती है। तो सुबह सुबह जब सूर्य का प्रकाश कम होता है तो हम देख सकते हैं इस क्रिया को। और हम ये हम कह भी नहीं सकते कि ये पूरा शुद्ध जल होता है, क्योंकि इसके अंदर बहुत से कार्बनिक पदार्थ होते हैं और इसके कारण जो है पत्तियों को बहुत नुकसान भी होता है कि बहुत जो आवश्यक तत्व हैं जो उनके लिए आवश्यक होते हैं उनका जो है हानि होती है इस क्रिया के अंदर। तो ये था आज का टॉपिक। Thank you.